कि हलो गाइज वेलकम बैक टो अनुदर वीडियो और इस वीडियो पे सिर्फ तीस रुपय का एक स्टॉक और रिल्वे के सिग्मेंट से रिल्वे से जुड़ी हुई है और आया से टीसी भी सिग्मेंट की एक कंपनी है बट इस कंपनी पे कुछ अचानक से बहुत बढ़िया है या फिर क्या इसकी स्ट्रेक्चर अभी बैठती है कहां तक यह जा सकता है और एलाइसी ने इस स्टॉक पे अच्छी खासी होल्डिंग्स बढ़ाई है स्टॉक में रिसेंटली 35 रुपीस का हाई बना था उसके बाद स्टॉक एक कॉंसलिडेशन मोड पे गया हुआ है थ आने वाले टाइम में सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि लाइसी ने जो अपनी पुजिसन बनाई है इस स्टॉक पे वह इसी महिने में अपनी पूजिसन बनाई है तो कहीं ने कहीं इतने बड़े फंड ने इतना भरोसा दिखाया तो आपको भी थोड़ा सा एलर्ट रहना चाहिए अगर आपने पहले से स्टॉक पे पैसे लगा के रखें तो आपके लिए अच्छी बात है आपको पूरी वीडियो देखने चाहिए दोनों का काम डिफ्रेंट है मैं आपको इस वीडियो का मायदम से बताना चाहूंगा इन दोनों की बिजनस मोडल को आप सम आया था यह बहुत ज्यादा सब्सक्राइब हुआ था मैं आपको इसकी डिटा भी दिखाऊंगा बट सबसे पहले मैं इसकी बिजनस मॉडल को आपके पास रखना चाहूंगा देखें रेल विकास निगम जो है ना यह वेरियस टाइप्स आप इंफ्रास्टेक्चर नेबल कंस्ट्रक्शन हो वक्षॉप हो प्रोडेक्शन यूनिट हो या बहुत सारे और भी जो छोटे मोटे काम रते हैं वो सारे काम यह अर्वी अनल करती है अर्वी अनल और आयर से टीसी दोनों का बिजनस बहुत ही डिफरेंट है इनकम प्रिजन टू अगर मैं आयर से की बात करूं तो यह कैटरिंग अंट यूरिजम कॉर्पोरेशन लिमिटे इनके नाम पर ही इनको वक्षिपा हुआ है रेल नियर और कैटरिंग की सर्वीशेज और फूट सर्वीशेज विस्पीटिलिटी यह सारी मोहिया करवाती है आयर से टीसी तो आयार से टीसी के पास जो network है जो business है वो इनको order नहीं चाहिए उनके पास market बना बनाया है because आप travel करोगे आप railway का near जो इनकी water की water जो है वो आप खरीदोगे catering का जो बात है वो भी आप करोगे लेकिन यहाँ पर क्या होता है इनको orders मिलते हैं और इसमें government की हिस्सिदारी है 87% की यहाँ पर मोंटर सोडिंग दिख रही है मैं आपको सारी चीज़े इस वीडियो का मायदम से बताना चाहूंगा इन companies के अभी तक के जो returns है वो आप देख पार return on equity 11, return on capital employed 11 है और return on equity 15.8% है अगर इस stock की अभी हाल फिलाल की बात करूं तो तीन मेने में 27% मैंने इस stock को 20-22 रुपे पर आपके पास present किया था मैंने कहा था है कि ये 52 वीख हाई को cross कर रहा है आप इस stock को थोड़ा सा ध्यान दीजे अगर आपको short term पर पैसे बनाने तो देखिए इस stock ने जैसे ही इस level को cross किया था 22-23 रुपे का आप ये screen पर देख पा रहे होगा मैं exactly इसी time पर इस पर वीडियो कवर किया था और मैंन लगता है फिर से recently आपको 35 रुपे तक दिखेगा मैं आपको दिखा देना चाहूंगा कि लाइसी ने holdings जो बड़ाई है वह एकदम recently news है और यह आपको पता होना चाहिए अगर आप इस stock पर बने हुए है तो देख लिजी लाइसी ने लगभग 9% की हिस्सिदारी require की है और यह business today के website पे हो money control के website पे हो या economics times हो जहां पे भी आप चाहें आप वहां से चीज को confirm कर सकते हैं कि IRCTC पे आर्वी एनल पे लाइसी ने साड़े 8% से भी ज्यादा की हिस्सिदारी require की है offer for sales आया था जिसमें 28 रुपे something का price set किया गया था और इसलिए stock पे क्या हुआ 28 रुपे का level भी आपको देखने को मिला तो अभी क्या करना चाहिए देखिए stock में already support के पास से यह stock घूमके आया है stock में गिरावट आई थी जो इस गिरावट को 27 रुपे 50 पैसे से भी नीचे लेके गई थी बड़ इस stock पे अभी एकदम recently 19 रुपे 75 पैसे पे एक hurdle है जो की 50 पैसे उपर में ही है तो जब तक यह stock 29 रुपे 50 पैसे 75 पैसे को नहीं निकलता है आपको fresh position नहीं बनानी है जब तक यह उपर नहीं जाएगा तब तक इसमें fresh तेजी आपको देखने को नहीं मिलेगा तो जो इसमें तेजी की गुंजाइश थी वो अल्रेडी आ चुकी है अभी आपको सिर्प और सिर्प watch करना है और अगर आप अपने इस stock को आप अपने portfolio पे जगा देना चाते हैं जो कि एक best fundamental company है और बहुत छोटे price में है जो 30 रुपिय चालिस रुपिय वाले stocks ढूंडते है ना छोटे price वाले बढ़िया quality का stock है RBNL जी है छोटे price पे 30 रुपिय के वजह से मैं आपको बता रहा हूँ और आगर आप नहीं चाहेंगे तो इसे skip कर सकते हैं और भी बहुत स आसा है जो आपको long term पर हो सकता एक अच्छा खासा gain दे दे का मॉडिफिकेशन और infrastructure पर जो भी changes आएंगे कहीं न कहीं आर वी अनल को contract मिलेगा डेफेनेटली मिलेगा इस चीज को ध्यान में रखिएगा यह सभी चीज आपको कहीं नहीं मिलेगा यह चैनल मार्केट मोबर एक ऐसा चैनल है जो आपको आने वाले business model से समझाने की कोशिश करता है कि क्यों इस company का future growth हो सकता विकोज आपको पता railway का modification हो गए digitalization की process पे railway का पूरा sector है आपको भी पता तो कौन चेंज करेगा जो इंफ्रास्टेक्टर का काम करता होई न करेगा चलिए जो भी contract मिलेंगे इनको आगे जाके अभी भी order book इनका खराब नहीं है तो 29 रुपिया पर जो अभी शॉट टर्न में पोजिशन बनाना चाहता है वह 30 रुपिय के पार में जब यह stock निकले मतलब 30 रुपिय पर जब यह trade करने लगे तब इस टॉक पर पोजिशन मनाना है इस टॉक फिर से आपको 35 रुपिय पर दिखना चाहिए ऐसा मुझे लगता है बाकी देखे मार्केट की तो कोई guarantee नहीं है कब क्या हो जाए किसी को कुछ पता नहीं है अगर मार्केट पैनिक होता तो फिर तो अच्छे अच्छे companies के share गिरने लगते है फिर rvnl क्या चीच है ठीक है इसको समझ येगा और उसरी हिसाब से decision लीजीए कि पैसी कौन से time frame के लिए लगाना है आपको दो साल के लिए आपको 6 मैने के लिए लगाना की लिए या अवको सिर्फ दो दिनों के लिए लगाना पांच दिनों के लिए तो जो छोटे टाइम फेरेम वाले है उनको अभी थोड़ा सा वेट करना चाहिए जो दो से तीन महिने के लिए देख रहे हैं उनके लिए अच्छा लेवल हो सकता है आने वाले एक-दो महिने के लिए यह स्टॉक आपको प्राफिट दे सकता बाकी मरजी आपकी होगी देखिए आप यह स्टॉक मार्केट पर बहुत दिनों से होंगे बट अपडेट की कमी के वजह से आप अपने आपको डिसाइड ने कर पाते हैं कि कौंसे स्टॉक से जाओं कौसे स्टॉक पर कैसी पोजीशन बनाओं तो वह मैं आपके साथ सेड़ करता हूं बाकि मरजी आपकी है आप इस टॉक्ड कीज़े कापको क्या करना कौन से के लिए देखना मैं आसा करता हूं आपको बहुत सारी चीजे इस वीडियो को माईदम से बता पाएं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किजिएगा साथी चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा स्टॉक पर बनने से पहले खुद की स्टैडी अनलेसिस जरूर किजिएगा ता